हेलो दोस्तों, आपका मार्गदर्शन पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूँगी कि जो हम लोग तेल लगाते हैं वो कौन से दिन तेल लगाना चाहिए और किस दिन जो है तेल नहीं लगाना चाहिए। तो इस बारे में जो है बहुत सारे लोगों को पता भी होगा और बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता होगा। तो दोस्तों, कुछ ऐसे दिन हैं सप्ताह के, महीने के, जिन दिनों में तेल लगाना काफ़ी नुकसानदेह माना गया और ख़ासकर सौभाग्यशाली स्त्रियों को, सुहागिन महिलाओं को तेल लगाना इस दिन मना किया गया। तो जिस जिस तरह से दोस्तों बाल धोने का एक नियम है और हम लोग वर्जित दिनों में बाल नहीं धोते हैं, जैसे गुरुवार हो गया, शनिवार हो गया, तो इन दिनों में हम लोग बाल धोना मतलब अच्छा नहीं माना जाता है। इन दिनों में बाल धोने के क्या-क्या नुकसान है ये सबको लगभग पता होगा। तो दोस्तों, जैसे बाल धोने का एक नियम है कि हम लोग इन दिनों में नहीं धो सकते हैं बाल, तो ठीक इसी तरह से नियम है दोस्तों कि किन दिनों में शरीर में तेल का मर्दन करना और बाल में तेल लगाना किन दिनों में शुभ है और किस दिन नहीं शुभ है। तो दोस्तों, नारद संहिता में बताया गया है कि अगर उसी तेल को व्यक्ति जो है वो कुछ खास दिनों में लगाता है तो उसे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, परंतु वही तेल जो है वह कुछ वर्जित दिनों में है, जो कि सप्ताह के भी वर्जित दिन है और जो हमारे हिंदी महीने, हिंदी क्या इंग्लिश महीने जो हम लोग बोलने में जनवरी फरवरी बोलते हैं, तो उसको हिंदी महीने में कुछ ऐसी तिथियां हैं जिन पे भी आपको तेल नहीं लगाना है। तो कुछ तिथियां हैं और कुछ वार हैं जिनमें आपको तेल नहीं लगाना है। तो दोस्तों, इन्हीं तिथियों और वार की बात आज मैं आपके सामने करने वाली हूँ। तो देखिए, रविवार के दिन अगर व्यक्ति तेल लगाता है तो उसके पास जो है कलेश आता है, घर में कलेश होता है, झगड़े होते हैं। तो दोस्तों, मैं ये नहीं कहूँगी कि अगर आपको सर दर्द है बहुत तेज़ और किसी को आदत होती है कि वो दर्दनाशक तेल जो है वो लगाता है तो उसका सर दर्द आराम होता है। तो अगर ऐसी परिस्थिति है तो चाहे दिन कोई भी हो, अगर आपको सर दर्द है या आपको आदत है कि आप जो है दर्दनाशक तेल लगा करके ही रात को सो पाते हैं, तो ऐसे में कोई मनाही नहीं है दोस्तों, आप लगा सकते हैं। तो लेकिन अगर सामान्य सी बात है और आप अगर तेल लगा रहे हैं संडे के दिन, तो इस दिन आप तेल ना लगाएं। इसके बजाय आप सोमवार को अगर तेल लगाते हैं तो वही तेल आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। यानी फ़ायदेमंद इसलिए होता है दोस्तों कि सोमवार का लगाया हुआ तेल व्यक्ति को जो है कांति देता है, सौंदर्य बढ़ाता है। तो इसलिए नारद संहिता में बताया गया है कि सोमवार के दिन जो है व्यक्ति को तेल से मालिश करना चाहिए, खासकर सिर में इस दिन तेल की मालिश करनी चाहिए। और मंगलवार के दिन तेल लगाने वाले व्यक्ति के पास जो है व्याधि आती है, रोग आते हैं, बीमारियां आती हैं। तो इस दिन जो है मंगलवार के दिन तेल लगाने वाले व्यक्ति के पास बीमारियां आती हैं। तो इसलिए आपको क्या करना है कि बुधवार के दिन तेल लगाना है और बुधवार के दिन तेल लगाने वाले व्यक्ति का जो है वह सौभाग्य बढ़ता है, खुशियाँ आती हैं। वह खुशियाँ किसी भी तरफ से पारिवारिक हो सकती हैं, पैसे की हो सकती हैं। मतलब व्यक्ति खुश है तो उसके पास सारी मतलब सब कुछ है। और अगली ये चीज़ है दोस्तों गुरुवार। तो गुरुवार के दिन तेल जो व्यक्ति लगाता है उसको निर्धनता आती है, लक्ष्मी की हानि होती है, उसके पास पैसा रुपया नहीं रहता है। तो ये चीज़ें कही भी गई हैं दोस्तों कि गुरुवार के दिन बहुत सारे निषिद्ध कार्य हैं, उसमें ये भी है कि व्यक्ति को तेल की मालिश इस दिन नहीं करनी चाहिए, चाहे सर हो शरीर हो, तो इस दिन आपको तेल की मालिश नहीं करनी चाहिए। इस दिन तेल की मालिश करने वाले व्यक्ति से माता लक्ष्मी जो है वो रूठ जाती हैं। अब आ गया शुक्रवार। शुक्रवार को तेल लगाने वाले व्यक्ति की हानि होती है। वो हानि किसी भी रूप में हो सकती है, चाहे पैसे की, शारीरिक, मतलब कोई भी हानि होती है, नुकसान होता है शुक्रवार को तेल लगाने से। तो शुक्रवार को भी तेल लगाना शुभ नहीं माना जाता है। अब शनिवार, शनिवार के दिन दोस्तों तेल लगाने से व्यक्ति को सर्व समृद्धि मिलती है, मतलब सर्वत्र खुशियाँ मिलती हैं। तो देखिए ऐसे भी एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी आपको कि अगर शनिवार के दिन आपके घर में किसी के ऊपर शनि की ढैया है, साढ़े साती है, तो वो या नहीं है तो भी आप एक काम कीजिए, आप एक कटोरी में सरसों का तेल लीजिए और पूरे परिवार में आप ये तेल जो है थोड़ा-थोड़ा सबके शरीर से स्पर्श ज़रूर कीजिए। ये भी एक उपाय है और बहुत कारगर उपाय है। तो ऐसा आप रात को सोते टाइम कर सकते हैं। एक कटोरी में तेल ले लीजिए और पूरे परिवार के को थोड़े-थोड़े तेल जो है वह लगाते जाइए, या नहीं लगा रही हैं तो सबसे बोल दीजिए कि शनिवार के दिन आप थोड़ा ही सही पर शरीर में या बाल में कहीं भी आप तेल लगा सकते हैं। और ये तेल अगर आप सरसों का लगाते हैं तो काफ़ी अच्छा है। मैं जानती हूँ कि इस समय जो सरसों है उसका तेल शुद्ध नहीं आ रहा है, पर दोस्तों बाल नहीं, शरीर के किसी अंग में, हाथों में, पैरों में कहीं भी लगा लेते हैं तो आपका जो शनि जनित कष्ट होता है वह दूर होता है और सब तरफ से खुशियाँ आती हैं, पैसे से, शरीर से, मतलब सब तरफ से खुशियाँ आती हैं। तो ये एक उपाय ही समझिए, आप शनिवार के दिन तेल ज़रूर लगा लीजिए। अब अब देखिए किस वार को तेल न लगाएं, मतलब कौन सा ऐसा दिन है महीने में जिस दिन तेल नहीं लगाना है। तो दोस्तों प्रतिपदा तिथि जो पहली तिथि है उसमें भी तेल नहीं लगाना चाहिए। और षष्ठी मतलब जो छठ बोला जाता है, षष्ठी तिथि, छठवीं तिथि होती है, उस दिन भी आपको तेल नहीं लगाना चाहिए। अष्टमी के दिल भी दिन भी तेल की मालिश करने वाला व्यक्ति जो है वह क्लेश, रोग और परेशानियों से जुड़ा रहता है। एकादशी, पूर्णिमा और अमावस्या, इन तिथियों पे भी आपको तेल नहीं लगाना चाहिए। खास तौर से पूर्णिमा और अमावस्या को आपको तेल भी नहीं लगाना चाहिए और बाल भी नहीं धोना चाहिए। तो दोस्तों यही सारी कुछ जानकारियाँ थी जो मैं आज आपके साथ शेयर की हूँ। और फिर मैं ये बताऊँगी कि अगर किसी व्यक्ति को ऐसी परेशानी है कि वह तेल लगा करके ही और नींद लेते हैं, मैंने सुना है बहुत सारे लोगों को जो कि सर दर्द से बहुत काफ़ी पीड़ित रहते हैं और वो कोई दवा खाने की बजाय वो सर दर्द वाला जो दर्दनाशक तेल आते हैं वो लगा करके वो सोते हैं। तो अगर किसी को ये दिक्कत है तो ऐसे में कोई दोष नहीं लगता है दोस्तों, क्योंकि दवा का सेवन किसी भी परिस्थिति में और किसी दिन किया जा सकता है। तो अगर किसी को दिक्कत है तो उसमें कोई दोष नहीं है। ये सारी मनाही उनके लिए है जो सप्ताह के कुछ दिनों में तेल लगाते हैं, जैसे प्रतिदिन नहीं लगाते हैं, वो कुछ दिन रुक करके जैसे किसी एक तिथि को, तो उन्हें अगर ये जानकारी मिलेगी तो वो अच्छी तिथि पे तेल लगा करके अपने शरीर को भी फ़ायदा देंगे और उन्हें जो फ़ायदे मिलने वाले हैं वो भी मिलेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगेगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।